आज इस वीडियो में आपको पांच ऐसे magical tips शेर करूँगा जिसको यूज करके आप अपने negative कोई भी अगर situation है उसमें से बड़ा positively उसको handle करके बहार आ सकते हैं आज मैं अपने टीम में किसी के साथ conversation कर रहा था तो मैंने देखा कि वो अपने आपको बहुत एक negative situation में महसूस कर रहे हैं और बहुत ज्यादा demotivated महसूस कर रहे हैं दोस्तों आप अगर family life की बात करें या किसी professional life की बात करें आप चाहे जॉब में है या business में है या किसी profession में है अगर अपना best आप देना चाते हैं तो positive रहना बहुत जरूरी है लेकिन human beings के साथ हम human beings के साथ अकसर क्या होता है जहां पर बहुत सारी positive situations हमें मिलती हैं बहुत स ऐसा भी होता है कि हम लोग किसी ना किसी negative situation में भी first जाते हैं किसी ना किसी negative zone में हम लोग first जाते हैं तो बहुत बार ऐसा भी होता है कि उस time पे यह समझ नहीं आता कि क्या करें उसमें से बाहर तो हम लोग निकलना चाहते हैं लेकिन समझ नहीं आता कि क्या करें तो वो आज जो मैं इस वीडियो में आपको टिप्स बताऊंगा I assure you ये 5 टिप्स यूज़ करके बड़े सिंपल टिप्स हैं इनको यूज़ करके आप बहुत बढ़िया से अपने किसी भी negative situation को handle कर सकते हैं और उस negative situation को एक positive situation में change कर सकते हैं तो ये वीडियो बहुत ज़्यदा आपके लि दोस्तों पहला टिप है वो ये है have a group of positive people stay away from negative people दोस्तों अगर आप वाके में किसी negative situation में हैं तो मैं आपको ये recommend करूँगा immediately अगर आपके पास कोई ऐसे persons हैं आपके link में ऐसे persons हैं जिनके साथ आपकी daily या अक्सर बात हो रही है और वो आपको कहीं न कहीं demotivate कर रहे हैं negative कर रहे हैं तो मैं आपको ये suggest करूँगा ऐसी जो आपका कोई भी circle है ऐसा कोई आपका friend circle है या आपका कोई relative है या कोई भी person है ऐसा उसको immediately आप ignore करना शुरू कर दें for the time being और मैं आपको ये सला दूँगा कि आप अपने आपको surround करें positive people के साथ कुछ ऐसे आपके friends कुछ आपके relatives जो भी आपको positive करता है जो भी आपको motivate करता है आप उन लोगों के साथ रहना शुरू करें इसससे क्या होगा कि अगर भी अपने आपको positive महसूस करना शुरू कर देंगे और जब आप अपने आपको positive महसूस करेंगे तो यकीन मारिए आप अपने negative situation को बहुत बढ़िया तरीके से handle कर सकेंगे friends जो second magical tip है वो है express what you are grateful for मतलब कि आप जिन चीजों के लिए भगवान को शुकरिया अदा करना चाते हैं जो positive चीजें गौड ने आपको अल्री दी है इतनी सारी आप उनके लिए thanks express करें गौड को और अप feel करें आप feel करना शुरू करें आप अपनी जो negative चीजें हैं जो लाइब में बहुत कुछ ऐसा है जो positive है बहुत कुछ ऐसा है जो किसी और के पास नहीं है लेकिन आपके पास है अगर आप पूरी situation को focus करने की कोशिश करेंगे तो आप देखेंगे कि बहुत कुछ है आपकी life में जो positive है जो शायद किसी और के लिए आज available नहीं है तो उस च कि आप अपनी negative situation को अच्छे से हैंडल करना शुरू करते हैंगे refresh your mind तीसरा magical tip दोस्तों क्या होता है कि जब हम लोग negative किसी situation में होते हैं तो हम लोग negative चीजों के बारे में ही जारा तर सोचना शुरू करते हैं और particularly आप उस negative situation के बारे में ही अपना पूरा focus करते हैं इस आप अलग-लग चीजों को यूज कर सकते हैं आप positive books पड़ सकते हैं जो books आपको motivate करती हैं आप वो पड़ सकते हैं आप positive करने वाली वीडियो देख सकते हैं आप positive करने वाली कोई movie अगर आपको अच्छी लगती है तो वो देख सकते हैं आप कोई भी ऐसे leaders हैं जो motivational हैं और आपको उसके उपर फोकस करना है जो चीजे आपको पॉजिटिव करने में हेल्प कर सकती हैं चाहे शुरू में आप सिर्फ आर्टिफिशली यह कर रहे हैं बट आप देखेंगे कि दीरे-दीरे क्या हो रहा है कि आपके जो माइंड है उसके उपर पॉजिटिव आप यह है आप रेगुलर एकसशाइस करें और या को माइन को र्लैक्स करेंगे तो यह किन naगेव करने की गशचाइस करने की या आप कोई भी अपनी मनपसंत की जो है वो गेम खेल सकते हैं जिसमें आपको फिसिकल या आपको एक्सष करने का मॉक्त मिलता है तो आप उसको करेंगे तो आप देखेंगे कि आप इंटर्नली फील करेंगे जब आपका ब्रेंड जो है वो रिलाक्स होएगा ना अपने नेगटिव स्ट्वेशन को आप बहुत अच्छे से हैंडल कर पाएंगे फिप्थ मजिकल टिप है असेप्ट एडफाउंड स सर्क्म्स्टांसीज लेकिन उसको accept करें अप सेप्ट करें कि वाकए में एक नेग्टिव स्ट्वेशन में हैं क्यूंकि जब आप जब कोशिश करेंगे, तो आप अपनी situation को बहुत अच्छे से handle कर पाएंगे, अपनी negative situation को जब आपको realize होएगा, कि वाकिया आप एक negative situation में हैं, और आप दिल से चाहते हैं, कि उसका कोई solution निकले, तो जब आप उसके लिए efforts करेंगे, तो दोस्तो यकीन मानिए, आपको ज़र करते हैं, solution करने के लिए, जब आप कोई ना कोई solution निकालने की कोशिश करते हैं, तो आपको ज़रूर solution मिलता है, तो दोस्तों यह थे वो five tips, इसको use करके, आप definitely अपनी situation को बहुत अच्छे से handle कर सकते हैं, आपको मैं यहाँ पर एक और advise करूँगा, कि अपने आपको, अग उसको spend करना शुरू कर देते हैं, और उसमें क्या होता है, कि सारी negative thoughts हो है, वो और जड़ा heavy होना शुरू हो जाती है, तो better होता है, कि आप आपने आपको busy रखें, और कोशिश करें, कि अगर आपको कोई बहुत close कोई person है, जो आपको motivate कर सकता है, positive कर सकता है, आप उसके solution निकल सकता है, तो हो सकता है, वहां पर भी आपको बहुत जदा help मिले इस चीज़ की, तो मुझे उमीद है, कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा, अगर अच्छा लगा, तो ज़रूर लाइक करें, फिर मिलते हैं नहीं किसी वीडियो में, किसे नए topic के साथ, बहुत केर, बहुत अधर बस्त अवान थी तैम, थाओ ट्यू झाल झाल झाल